स्ट्रीम कर दिया है, ठीक है। तो जो बच्चे स्ट्रीम देखना चाहते हैं आप जाओ, अभी आप स्ट्रीम यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, द सेम थिंग। तो चलिए हम लोग बता देते हैं। उसके बाद देखिए हमारे यहाँ सोशल कनेक्ट्स हैं, जैसे फेसबुक हुआ हमारा, इंस्टाग्राम है, टेलीग्राम और ट्विटर और साथ साथ व्हाट्सएप। आप इसके माध्यम से भी हमसे आसानी से कनेक्ट हो सकते हैं। देखिए उपराष्ट्रपति को आज हम लोग पढ़ने वाले हैं और हमारी जो कंटेंट रहेगी ये प्योर हिंदी में है। नोट्स जो अवेलेबल कराई जाएगी हमारी व्हाट्सएप ग्रुप से कराई जाएगी। आप उस व्हाट्सएप ग्रुप में जा कर के नोट्स को भी अवेलेबल, नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रहेगी। यहाँ पे हम कोशिश करेंगे आपको इंग्लिश टर्म को ही धीरे धीरे बताते चलने का। और इस नोट हमारी आज की क्लास में कुछ कंटेंट प्योर इंग्लिश में है, तो क्योंकि वो मैंने जिस बुक से उठाई है उस बुक से मेरे को हिंदी करने का टाइम नहीं मिल पाया। तो देखिए सबसे पहला जो आज का क्वेश्चन है वो है कि सबसे पहले जो हमारे उपराष्ट्रपति थे वो कौन थे, तो उनका नाम था सर्वपल्ली राधाकृष्णन। राधाकृष्णन वो 1952 में बने थे। उसके बाद लगातार मतलब लगा मतलब एक के बाद दोबारा मैं बता रहा हूँ, जो उपराष्ट्रपति का कार्यकाल होता है ये फाइव इयर्स के टर्म का होता है, ये फाइव इयर्स के टर्म का होता है। और लगातार उन्नीस सौ बावन में, फिर उसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में भी हमारे सर्वपल्ली राधाकृष्णन ही हमारे उपराष्ट्रपति थे। उसके बाद हिंदुस्तान के प्रथम मुस्लिम उपराष्ट्रपति, उनका नाम था doctor Zakir Hussain. He was also a benevolent person, बहुत अच्छे इंसान थे। उसके बाद 1967 में बने थे, उनका नाम था वराहगिरी वेंकटगिरी, इनको शॉर्ट में वीवी गिरी भी कहा जाता है। उसके बाद है गोपाल स्वरूप पाठक, उनके बाद बने थे आ K R Narayanan. The next was nineteen fifty eighteen hundred nineteen hundred and eighty seven में एस डी शर्मा, जिनका फुल नेम था शंकर दयाल शर्मा। 1984 में बने थे, उनका नाम था रामास्वामी वेंकटरमन। 1979 में बने थे, उनका नाम था मोहम्मद हिदायतुल्लाह। उसके बाद 1974 में उनका नाम था बसप्पा धनपत जत्ती, ठीक है, बी डी जत्ती। <clears throat> उसके बाद 1997 में उनका नाम था कृष्णकांत। 2002 में वो बी एस शेखावत बने थे, भैरव सिंह शेखावत। 2007 में मोहम्मद हामिद अंसारी। और उसके बाद तुरंत मतलब दो कार्यकाल के लिए हमारे दो ही व्यक्ति चयन किए गए थे। एक थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन उन्नीस सौ बावन उन्नीस सौ सत्तावन में, उसके बाद मोहम्मद हमीद अंसारी, हमीद अंसारी साहब भी दो कार्यकाल में रहे थे। और लास्ट में अभी जो हमारे हिंदुस्तान के वर्तमान में उपराष्ट्रपति हैं उनका नाम है वेंकैया नायडू। तो इससे क्वेश्चन यहाँ पर क्या बन सकता है, जो जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन रहे हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला कि हिंदुस्तान के सबसे प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे, तो उनका नाम था सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और अभी कौन है, तो उनका नाम है वेंकैया नायडू। और दो बार किनका चयन हुआ है, तो सबसे पहले सर्वपल्ली राधाकृष्णन का, उनके बाद किनका, तो मोहम्मद हामिद अंसारी का। तो यहाँ तक की बातें आप शायद समझ गए होंगे। अब इसके कंटेंट पर आते हैं, उस कंटेंट को आप ध्यान से देखिएगा। उपराष्ट्र देखिए उपराष्ट्रपति का देश में दूसरा सर्वोच्च पद होता है। देखो समझने के लिए सबसे पहला सबसे पहला पद जो होगा वो किनका होगा, तो राष्ट्रपति का होगा। और दूसरा जो सबसे ऊंचा पद होता है वो किनका होता है, तो वो हमारे होता है उपराष्ट्रपति का। उन्हें वरीयता के आधिकारिक वारंट में राष्ट्रपति के बगल में एक रैंक दिया गया है। देखो कहने का अर्थ क्या है, जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जो सबसे प्रथम व्यक्ति होगा वह व्यक्ति के बाद जो ट्री बनेगा, मतलब आपने देखा होगा ये ट्री ऐसे नहीं बनेगा, जो ये देखो जैसे कि ये फर्स्ट पर्सन है इंडिया का, एक मिनट लाइन होल्ड करना आप। देखो जैसे ये हमारे प्रेसिडेंट हुए, प्रेसिडेंट के बाद क्या होगा, जो सेकंड पर्सन, देखो यहाँ बगल में कहने का अर्थ हुआ कि अगर वो नहीं रहें, मतलब अगर प्रेसिडेंट न रहें तो उनके जगह पे उनका सारा का सारा सारा कार्य कौन संभाल पाएगा, तो प्रेसिडेंट के जगह पे कौन संभालेगा, वाइस प्रेसिडेंट संभालेंगे। इसलिए कहा गया है कि उनको ना राष्ट्रपति के बगल में एक रैंक दिया गया है। तो बगल में एक रैंक का ये मत समझ लीजिए कि उनके बगल की कुर्सी दे दी गई है, ये बगल की कुर्सी नहीं है, ये उनके जस्ट नीचे की एक ओहदा है जो कि उनके न रहने पे वो कार्यकार कार्यभार संभाल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है मंत्रिपरिषद में हमारे कौन, पीएम। आप इस चीज़ को याद रखिएगा, सबसे ऊपर हमारे प्रेसिडेंट होते हैं, उसके बाद वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, उसके बाद पीएम होते हैं। लेकिन ये लोग सिर्फ कहने के पावर वाले होते हैं, इनके पास उतनी शक्तियाँ नहीं होती है। हिंदुस्तान का जो पीएम होता है वहाँ पे सबसे सारा शक्तिशाली ये होता है क्योंकि ये निर्वाचित होता है और प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट निर्वाचित नहीं होते हैं, ठीक है। अब क्या है, यह कार्यकाल अमेरिकी उपराष्ट्रपति के तर्ज पर किया गया है। मैं आपको फिर से एक चीज़ रिवाइज करके बता देना चाहूँगा कि प्रेसिडेंट का हो या वाइस प्रेसिडेंट हो, इनके जो वर्किंग फंक्शन होते हैं ये कहाँ से लिए गए हैं, तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से लिए गए हैं। लेकिन हंड्रेड परसेंट नहीं लिया गया है, उसमें कुछ चीज़ों को वहाँ भी बदला गया है। बदला क्या क्या चीज़ गया, जैसे कि कार्यकाल और कितने बार वो चुने जा सकते हैं। तो प्रेसिडेंट जो अमेरिका के होते हैं वो दो बार ही लगातार या फिर अपने कार्यकाल में दो बार ही वो चयनित हो सकते हैं। लेकिन हिंदुस्तान में वैसी कोई नियम नहीं है। यहाँ चाहे तो एक व्यक्ति अगर चाहे तो अनलिमिटेड टाइम बन सकता है अगर वो चाहे तो। लेकिन उनको चाहने के लिए सबसे पहले दोनों सदन में, विधानसभा और राज्यसभा में इस चीज़ को पारित करना पड़ेगा। जब वहाँ के लोग दो तिहाई मत से उनको वोट करके मतलब उनको लायक बना दें कि हाँ ये व्यक्ति लायक है, तभी वो चयनित किए जा सकते हैं, ठीक है। एम पी एम एल एज उनके वोट में काम करते हैं। किनके वोट में, तो प्रेसिडेंट के वोट में। वाइस प्रेसिडेंट के बारे में अभी आपको बताने वाला हूँ। देखिए उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है, इनका इलेक्शन का प्रकार क्या है, आप उनके इलेक्शन को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बहुत समझने की बात है। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की तरह सीधे लोगों द्वारा नहीं बल्कि अप्रत्यक्ष चुनाव की पद्धति से चुना जाता है। देखिए राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है, ये लोग, ये लोग मतलब कौन, ये लोग कहने का अर्थ इसको समझिएगा, ये लोग होंगे एमपी और एमएलए।
ये एमपी एमएलए के बारे में बात कही जा रही है। यहाँ पर एमपी एमएलए को कौन चुन चुनता है? तो इनको चूज करती है पीपल, मतलब लोग, मतलब जो हिंदुस्तान के नागरिक होते हैं, जिन्हें हम लोग आम नागरिक कहते हैं। आम नागरिक ही किनका चयन करते हैं? एमपी एमएलएज का, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, इनका चयन करते हैं। और ये लोग किनके प्रेसिडेंट के इलेक्शन में काम करते हैं। और आपको पता होना चाहिए 2/3 इनका वोटिंग कैपेसिटी होता है। एमएलए का अलग कंडीशन होता है, एमपी का अलग कंडीशन होता है, वो आप नोट्स में देखिएगा तो क्लियर आपको मिल जाएगा। तो उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है ये अप्रत्यक्ष चुनाव होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो किस प्रकार होता है। तो उनका चुनाव हमें अप्रत्यक्ष होता है, मतलब वो पता नहीं चलता। वो वैलेट जो होता है ना, उसमें मैं बताता हूँ, ब्लू एंड पिंक वैलेट होता है। Blue ballot, ballot B A double L O T, और दूसरा होता है पिंक वैलेट। ये होता क्या है ब्लू एंड पिंक वैलेट, ये जो व्यक्ति होते हैं एमपीज एंड एमएलएज, उनके लिए ये चीज़ सेटल की जाती है कि एमपी जाकर के ब्लू या पिंक में, ये मुझे याद पता नहीं है कि एमपी ब्लू वाले में गिराते हैं या पिंक वाले में गिराते हैं, मैं आपको इस चीज़ को बता दूंगा बाद में। लेकिन एमपी और एमएलएज का कंडीशन होता है कि कोई एमपी रहेगा तो ब्लू वैलेट में जाके गिराएगा, और अगर बाय the way MLA रहेगा तो वो पिंक वाले में गिराएगा। वह संसद के दोनों सदन के सदस्यों वाले निर्वाचक मंडल के सदस्य द्वारा चुना जाता है। तो ये चीज़ यहाँ पर ये बात क्लियर कही जा चुकी है। इस प्रकार यह इलेक्टोरल कॉलेज राष्ट्रपति से अलग है। देखो, इलेक्टोरल कॉलेज का अर्थ होता है वह व्यक्ति जो निर्वाचन के लिए सामने आ रहे हैं, मतलब जो एक कम्युनिटी, जो एक ग्रुप ऑफ पीपल निर्वाचन के लिए आ रहा है, that is called electoral college. जबकि लेकिन जब हम उपराष्ट्रपति के पास आते हैं तो उनका सामान्य कार्य राज्यों के परिषद की अध्यक्षता करना होता है। देखो, करने का अर्थ क्या हुआ कि जो भी हमारे स्टेट का जो चीफ होगा, वो स्टेट का चीफ मतलब मुख्य कौन कहलाएगा, तो राष्ट्रपति कहलाएगा। लेकिन राष्ट्रपति के एब्सेंस में सारे काम करने के लिए हमारे उपराष्ट्रपति होते हैं, जिनको हम लोग वाइस प्रेसिडेंट भी कहते हैं। और दूसरी एक बात कि जब राष्ट्रपति अपने कार्यकाल में न रहते हैं या फिर आकस्मिक वो देश से बाहर चले जाते हैं, तभी वो उनका कार्यभार संभालते हैं। बल्कि ऐसा नहीं कि बाय the way हमारे राष्ट्रपति साहब भी काम कर रहे हैं और ये भी साहब काम कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं होता। ये एक प्रकार से दिखाए तो सब्सटीट्यूट होते हैं और सब्सटीट्यूट स्टैंड बाई मोड में रहते हैं। जब उनकी ज़रूरत पड़ जाए तो वो ऐसा नहीं कि देश बिना सत्ता के हो जाए, इसलिए यह पोस्ट को बनाया गया है। अब यहाँ पर हम लोग डिफरेंस देखते हैं, difference between the election process. जो मतदान का प्रोसेस है उसके इलेक्शन प्रोसेस को किनका किनका प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन का प्रोसेस होता है वो एक दूसरे से भिन्न कैसे है, इसको समझिएगा। देखिए, बहुत ही छोटा क्लास होगा, ज़्यादा लंबा क्लास नहीं होगा और हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे क्या है इशू, प्रेसिडेंट के इलेक्शन।
और यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन। Who can vote, सबसे पहला है कौन से व्यक्ति होंगे जो मतदान करेंगे। ऑल इलेक्टेड एमपी, जितने इलेक्टेड एमपी होंगे वो करेंगे। ऑल इलेक्टेड एमएलए करेंगे, जितने एमएलए होंगे वो करेंगे फ्रॉम स्टेट, जो कि कहाँ से होंगे, स्टेट के, मतलब हर स्टेट के एमपीज और एमएलए इस वोट में भाग देंगे। नंबर ऑफ वोट्स फॉर 2017 election is 4896। और 2017 के इलेक्शन में जो वोटर्स की संख्या थी वो 4896 थी। अब इधर में क्या है, देखिए यहाँ पर क्या था कि राष्ट्रपति के चुनाव के लिए एमपी और एमएलए आ रहे थे, लेकिन उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए सिर्फ एमपीज आएंगे, मेंबर ऑफ और वो भी एमपी कहाँ के होंगे, लोकसभा और राज्यसभा दोनों के। और the number of voters in 2017 election was 790। तो आप इस बात को याद रखिएगा कि एम प्रेसिडेंट के इलेक्शन में एमपी और एमएलए दोनों आते हैं, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट के चुनाव में सिर्फ एमपी आते हैं, और वो भी कहाँ के, लोकसभा और राज्यसभा के। Can nominate member vote, nominated member का अर्थ होता है वह व्यक्ति जो खड़ा हुआ है। खड़ा होने का अर्थ मतलब वह व्यक्ति जो कि अपने आप को निर्वाचन के पद के लिए, मतलब आप कह सकते हो उसको जो नेता, सॉरी, वह व्यक्ति जो खड़ा हुआ है वह व्यक्ति क्या वोट दे सकता है खुद के लिए? तो अगर प्रेसिडेंट है तो प्रेसिडेंट खुद के लिए वोटिंग नहीं कर सकते हैं, जबकि वाइस प्रेसिडेंट अपने लिए खुद का भी वोट वो गिराते हैं। उसके बाद है वैल्यू ऑफ ईच वोट। ये वैल्यू ऑफ ईच वोट कैसे डिनोट की जाती है वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो यहाँ पे कंडीशन मैं थोड़ा सा पढ़ के बता देता हूँ। The value of each vote is based on circulation that includes the population of state at per 1971 census number of assembly seat in that state. देखो इसका एक मैथमेटिकल ऑपरेशन होता है, उस ऑपरेशन को मैं अभी आपको बता नहीं सकता हूँ क्योंकि मुझे याद नहीं है। वो एक लंबा सा मैथ होता है, उसमें number of people by number of जनसंख्या, मतलब कितने लोग हैं उनसे, मतलब एम ए एम एल ए की संख्या और उसके नीचे हम लोग जनसंख्या लिखते हैं और उसके बाद स्टेट की जनसंख्या से उसको डिवाइड किया जाता है। तो ये उसका मैथमेटिक्स होता है। और एमएलए के लिए क्या होता है, एक स्टेट का दूसरे स्टेट से अलग अलग होता है, इसलिए इसका मैथमेटिक्स ना थोड़ा डिफरेंट होता है। लेकिन उसके बाद क्या है, जो एम प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में व्यक्ति होंगे उसमें हर एक वोटर, मतलब ईच वोटर का एक का एक वोट की शक्ति होती है, जैसे हम आम व्यक्ति की होती है। अगर हम लोग अभी कोई भी चुनाव पार्षद के लिए हो या एमएलए एमएलए के लिए हो या फिर आ, कोई भी चुनाव हमारे स्टेट में या फिर डिस्ट्रिक्ट में होता है तो हमारे एक व्यक्ति का वोट एक होता है। उसी प्रकार से यहाँ भी जो वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव होता है इसमें जितने एमपीज होते हैं लोकसभा और राज्यसभा के, उनका भी चुनाव का, उनका भी जो वोटिंग कैपेसिटी होता है एक व्यक्ति का एक ही होता है। The next is eligibility.
अब एलिजिबिलिटी कैसे उनकी होती है? Should be qualified for election as a member of Lok Sabha. सबसे पहला क्या कि उनको मेंबर ऑफ लोकसभा होना पड़ेगा। उसके बाद क्या, should be qualified election as a member of Rajya Sabha, और इनको ना राज्यसभा का एक सदस्य होना पड़ेगा। प्रेसिडेंट को लोकसभा का सदस्य होना पड़ेगा और वाइस प्रेसिडेंट को राज्यसभा का सदस्य होना पड़ेगा। नॉमिनेशन पेपर इनका कौन साइन करता है? नॉमिनेशन पेपर मतलब वह पेपर जो वोट से पहले, मतलब कोई आदमी खड़ा हुआ है और उसके बाद जब वो जाता है वोट गिराने के लिए, तो वोट गिराने के लिए जब वो जाता है तो उससे पहले एक नॉमिनेशन पेपर साइन किया जाता है। तो उसमें फिफ्टी वोटर्स प्रपोजर्स, मैंने आपको बताया था पचास ठो अनुमोदक होते हैं और पचास ठो सेकेंडर्स होते हैं, जबकि इसमें ट्वेंटी ट्वेंटी होता है। इसमें प्रेसिडेंट में फिफ्टी फिफ्टी और हमारे वाइस प्रेसिडेंट में ट्वेंटी प्रपोजर्स और ट्वेंटी सेकेंडर्स होते हैं, अनुमोदक और मतलब परोक्षक। आप ये बात भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये पॉइंट बनता है। आप देखोगे तो ये जो हमारा इलेक्शन का प्रोसेस है, इससे क्वेश्चंस आ सकते हैं अगर हाई लेवल के एग्जामिनेशन में आप चाहते हो तो। योग्यता, शपथ और शर्तें। उपराष्ट्रपति के चुनाव, सॉरी, उपराष्ट्रपति के रूप में चुनाव के लिए पात्र होने के लिए एक व्यक्तियों को निम्नलिखित योग्यताएं पूरी करनी चाहिए। I am sorry, देखिए सबसे पहला कंडीशन जो प्रेसिडेंट के लिए भी लागू होता था बच्चों, ये लागू किन के लिए भी होगा? ये हमारे उपराष्ट्रपति के लिए भी होगा। वो क्या है? वह भारत का नागरिक होना चाहिए। देखो सबसे पहला कंडीशन है कि वो हिंदुस्तान का नागरिक हो। उसके बाद उसे पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर लेनी चाहिए। फिर क्या है कि उसकी उम्र ना कम से कम न्यूनतम उम्र पैंतीस साल होनी चाहिए। मैक्सिमम उम्र के बारे में यहाँ पे चर्चा नहीं करी गई है, ध्यान रखिएगा। उसे राज्यसभा के सदस्य के रूप में चुनने के लिए योग्य होना चाहिए। ये क्वेश्चन आता है कि प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट कितने उम्र तक मैक्सिमम वो अपने जॉब में कार्यरत रह सकता है, तो इसके लिए कोई उम्र की निर्धारणा नहीं की गई है। उसे कोई लाभ पे पद का नहीं होना चाहिए। देखो बार बार यही क्वेश्चन आती है कि जो लाभ का पद होता है प्रॉफिट, मतलब पोस्ट ऑफ प्रॉफिट, देखिए पोस्ट ऑफ प्रॉफिट एकदम नहीं होना चाहिए। पोस्ट ऑफ प्रॉफिट अगर रहेगा तो उनको एलिजिबल नहीं रहेंगे। उसके बाद है कार्यालय की अवधि, मतलब वो कब तक काम कर सकते हैं, मतलब कितने साल तक उनका एक कार्यकाल चल सकता है। तो जो भी हमारे प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट होते हैं या प्रेसिडेंट होते हैं, वो पाँच साल तक काम करते हैं। अमेरिका का जो प्रेसिडेंट होता है वो चार साल तक काम करता है, ध्यान रखना है इस चीज़ को। उसके बाद क्या है, अब इनको हटाने का कुछ औपचारिक आ, मतलब आ, काम होता है, वो औपचारिकता क्या क्या है देखिएगा। इसे हटाने के लिए औपचारिक महाभियोग की आवश्यकता नहीं है। देखो जैसे कि हमारे प्रेसिडेंट साहब को हटाना है तो उनको सदन के दोनों हिस्से में, लोकसभा और राज्यसभा दोनों में जाकर के उन पे महायोग महाभियोग लगाया जाता है, जिसको English में इम्पीचमेंट कहते हैं। लेकिन ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए क्या प्रक्रिया है, तो उनके लिए महाभियोग की आवश्यकता नहीं पड़ती है। उसे पूर्ण बहुमत अर्थात सदन के कुल सदस्य के बहुमत द्वारा पराजित राज्यसभा के एक प्रस्ताव द्वारा हटाया जा सकता है। मतलब अगर बाय the way कोई भी सदन में उनके लिए अगर बाय the way दस लोग में से नौ लोग बोल देते हैं हाँ इनको हटा दो, तो उन्हें डायरेक्ट हटा दिया जाएगा। और लोकसभा द्वारा सहमति व्यक्ति की जा सकती है, लेकिन ऐसा कोई प्रस्ताव अब तक पेश नहीं किया जा सकता है जब तक कि कम से कम वो चौदह दिन की अग्रिम सूचना न दी गई हो। और ये बात सबके लिए लागू होती है, प्रेसिडेंट और साथ साथ वाइस प्रेसिडेंट दोनों के लिए, कि अगर कोई व्यक्ति को उसे मतलब इम्पीचमेंट से हटाना हो प्रेसिडेंट को, और अगर बाय the way बहुमत के द्वारा हटाना हो वाइस प्रेसिडेंट को, तो कम से कम चौदह दिन का उनको अग्रिम बोलना पड़ेगा, इस बारे में उनको बताना पड़ेगा कि भाई आपको हटाया जा रहा है और नहीं हटाया जाए तो ऐसा क्यों। लेकिन अभी तक किसी के ऊपर महाभियोग नहीं लगा है हमारे हिंदुस्तान में, क्योंकि हमारे हिंदुस्तान बड़े बूढ़ों की बहुत ज़्यादा इज्जत करता है। नेक्स्ट है चुनावी विवाद, जो इलेक्शन का मतलब कॉन्स्पिरेसी वगैरह हो जाती है तो उसमें क्या होता है। तो राष्ट्रपति के चुनाव के संबंध में सभी शंकाओं और विवादों की जांच और निर्णय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किया जाता है। तो ये बार बार आने वाला एक प्रश्न है कि चुनावी विवाद होगा प्रेसिडेंट के या वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, तो वो कहाँ जाएगा, उसका मतलब जो सॉल्यूशन निकालना है तो वो कहाँ से होगा, तो वो सर्वोच्च न्यायालय से होता है। याद रखिएगा हिंदुस्तान में इससे ऊंचा कोई नहीं है न्यायालय में, जिसका निर्णय अंतिम होता है। और हाँ हाँ आर्टिकल 71, हाँ सारे आर्टिकल्स पे बात करने वाले हैं अभी तुरंत, सारी के सारे आर्टिकल्स भी आने वाले। वेरी गुड, बहुत अच्छा। का शक्तियां और उनका कार्य देखिएगा, वह राज्यसभा के पदेन सभापति के रूप में कार्यरत होते हैं। इनकी क्षमता, इस क्षमता में उनकी शक्तियां और कार्य लोकसभा के अध्यक्ष के समान है। अब इस चीज को आप समझिएगा, वो राज्यसभा के कौन होते हैं, तो पदेन सभापति होते हैं, ओके। और इनकी शक्ति मतलब इनकी जो पावर होती है वो लोकसभा के अध्यक्ष के समान होती है। दैट्स मीन क्या कि राज्यसभा का पदेन सभापति और लोकसभा का अध्यक्ष बराबर शक्ति रखता है अपने पास में। इस संबंध में वह अमेरिका उपराष्ट्रपति जैसा दिखता है। और जैसे कि अमेरिका में तो पीएम नहीं होते हैं, वहाँ तो प्रेसिडेंट ही होते हैं, तो अमेरिका का जैसे वाइस प्रेसिडेंट होता है वैसे ही हिंदुस्तान का वाइस प्रेसिडेंट सेम पावर अपने पास रखता है, जो अमेरिकी विधायकी के उच्च सदन सीनेट के अध्यक्ष के रूप में भी कार्य करता है। तो यही सिंपल सी बात है। वह राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है जब राष्ट्रपति के कार्यालय में उनकी इस्तीफा, हटने, मृत्यु या अन्यथा के कारण कोई रिक्त होती है। तो मैंने बताया है कि वो जब भी प्रेसिडेंट साहब नहीं रहेंगे, और वो नहीं रहने का कारण क्या हो सकता है, या तो वो मुल्क से बाहर चले गए हैं, या उनको हटाया जा चुका है इम्पीचमेंट के द्वारा, किनको, तो प्रेसिडेंट साहब को, या उनकी डेथ हो गई हो, या फिर कोई भी कारण अगर उनके साथ हो जाए, या उनकी तबीयत खराब हो, इस कारण से भी वो रिक्त नहीं रह सकता है पोस्ट। तो प्रेसिडेंट का, वाइस प्रेसिडेंट का पोस्ट हिंदुस्तान में आज तक एक सेकेंड के लिए रिक्त नहीं रहा है, ध्यान रखिएगा इस बात को। वह केवल छः महीने की अधिकतम अवधि के लिए राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है, जिसके भीतर एक नया राष्ट्रपति चुना जाना है। और बाय the way एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ, अगर किसी प्रेसिडेंट की एक्सीडेंट में मौत हो गई, भगवान न करे ऐसा हो, हिंदुस्तान का प्रथम व्यक्ति होता है समझो तो हिंदुस्तान का वो मालिक है, तो अगर बाय the way उनकी डेथ हो जाती है तो उस जगह पे, उनके जगह पे वाइस प्रेसिडेंट को प्रेसिडेंट की सारी की सारी पावर मिल जाएंगी। लेकिन छः महीने के अंदर एक इलेक्शन करना पड़ेगा, जिस इलेक्शन में एक नया राष्ट्रपति को चुना जाना अनिवार्य हो जाता है। नेक्स्ट है उनकी कंपैरिजन। अब इसको हम कंपेयर करके देखते हैं। कंपैरिजन में देखते हैं अमेरिकी उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति पद के लिए तब सफल होता है, यहाँ कॉमा होगा, तब होता है जब वो खाली हो जाता है और अपने पूर्ववर्ती की असमाप्त अवधि के लिए राष्ट्रपति बनता है। एक कंडीशन है, जैसे इमेजिन कीजिए एक व्यक्ति थे जिनको पाँच साल के कार्यकाल के लिए राष्ट्र राष्ट्रपति चयनित किया गया। एक दो तीन चार पाँच, पाँच साल के किए, मतलब देखो जैसे कि ए हमारे राष्ट्रपति थे और बी हमारे कौन थे, तो उपराष्ट्रपति थे। तो इनका भले अलग अलग हो चयन, वो मैटर नहीं करता है, लेकिन मैक्सिमम ये टेन्योर पाँच साल तक ही काम करेंगे एक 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 बार में। तो जैसे कि यह व्यक्ति शुरू किए अपना कार्यकाल और दो साल में इनकी डेथ हो गई, तो दो साल में क्या होगा, दो साल में अगर इनकी डेथ हो गई तो उसके बाद यह व्यक्ति, मतलब यह व्यक्ति जो वाइस प्रेसिडेंट रहेगा, वो यहाँ से, मतलब यहाँ से लेकर के छः महीने तक वो क्या करेगा, उसके कार्यकाल को संभालेगा। लेकिन यहाँ पर अमेरिका में कंडीशन क्या होता है कि अगर बाय the way इनका पद, मतलब ए वाले प्रेसिडेंट का पद खाली हो जाता है, तो यह उस पद पे कार्यरत रह सकते हैं जब तक कि इनका वाला पद, मतलब ए वाले का पद का टेन्योर चार साल का कंप्लीट ना हो जाए। क्योंकि इंडिया में तो पाँच साल है ना, यूएस में कितना है, चार साल का ही टेन्योर है। तो यहाँ अवधि समाप्त होने वाली कंडीशन अमेरिका में चलती है, हिंदुस्तान में छः महीने का ही है, छः महीने के भीतर नया चुना जाना अनिवार्य होता है। लेकिन अमेरिका में क्या है, अवधि जब तक पूरी समाप्त नहीं होगी तब तक वो कार्यरत रह सकता है। उसके बाद है दूसरी ओर भारतीय उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद ग्रहण नहीं करते हैं। अब देखो दूसरा एक कंडीशन ये है कि भारत के जो उपराष्ट्रपति होंगे वो राष्ट्रपति का पद ग्रहण कब नहीं करते हैं, जब तक असमाप्ति अवधि के लिए रिक्त न हो जाता है। वह केवल एक कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम करता है जब तक नया राष्ट्रपति कार्यभार संभालना है। यही बात है कि वो सिक्स मंथ मंथ तक वो कार्यभार संभालेंगे, काम तो करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं कि वो प्रेसिडेंट ही बन जाएंगे, बस कार्य उनका करेंगे, वो प्रेसिडेंट नहीं बन सकते हैं। और साथ में छः महीने के अंदर नया प्रेसिडेंट की चुनाव फिर से इलेक्टोरल कॉलेज कर लेगी, उसके बाद ही फिर ये अपने पोस्ट पर आ जाएंगे, लेकिन कार्यकाल पाँच साल से ज़्यादा नहीं होगा किन्हीं का भी, चाहे राष्ट्रपति का चाहे उपराष्ट्रपति का।
सॉरी, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। अरे भाई क्या हो गया, एक मिनट रुकिएगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा <clears throat> ये जितनी आर्टिकल्स हैं, थोड़ा हम लोग आर्टिकल्स को एक एक करके देख लेते हैं। वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कहाँ से कहाँ तक शुरू होता है? 63 आर्टिकल से लेकर के 71 आर्टिकल तक होता है। अब सारे आर्टिकल को एक एक करके हम लोग समझेंगे। आर्टिकल 63 क्या है? There shall be vice president of in India, मतलब कि हिंदुस्तान में एक उपराष्ट्रपति होगा। इसके बारे में कहाँ लिखा हुआ है? तो आर्टिकल 63 के अंतर्गत लिखा हुआ है। आर्टिकल 64 के अंतर्गत क्या है? The vice president shall be ex officio chairman, मतलब पदेन अध्यक्ष। एक्स ऑफिसियो चेयरमैन का हिंदी होता है पदेन अध्यक्ष of council of state and shall not hold any office of profit. वो पदेन अध्यक्ष तो होंगे स्टेट के, लेकिन वो किसी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के हिस्सा हिस्सेदार नहीं होंगे। आर्टिकल 64 के अंतर्गत ये आता है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा आर्टिकल 65। आर्टिकल 65 क्या क्या कहता है? The president to act as president, sorry the vice president to act as president और to discharge his function during casual vacancies in the office और during the absence of president. मतलब आर्टिकल ये आर्टिकल ये कहता है कि जब भाई प्रेसिडेंट साहब नहीं रहेंगे तो उनके जगह पे वाइस प्रेसिडेंट कार्यरत रह सकते हैं। The next is Article 66. The Vice President shall be elected by the members of an electoral college consisting of member of both house. जो वाइस प्रेसिडेंट का जो चुनाव होगा वो किन के द्वारा होगा? तो इलेक्टोरल कॉलेज के द्वारा होता है। इलेक्टोरल कॉलेज का मतलब होता है एमपीज। एमपीज कहाँ कहाँ के? दोनों सदन के। ओके, <clears throat> उसके बाद क्या रहेगा? The vice president shall not be a member of either house of parliament. Vice president को किसी भी हाउस, अपर हाउस या लोअर हाउस का मतलब मेंबर नहीं होना चाहिए। Of the legislative of any state, वो भी कहाँ के? तो किसी भी स्टेट के। The next is article 67. The vice president shall hold office of term of 5 years from the date of his appointment. Article 67 ही वही आर, वो आर्टिकल है जो कि यह बताता है कि एक व्यक्ति अपने ऑफिस में कम सॉरी न्यून ज़्यादा से ज़्यादा पाँच साल के ही कार्यकाल में रह सकता है, उससे ज़्यादा नहीं रह सकता है। आर्टिकल 68 कहता है an election to fill a vacancy created because of completion of the term of the office of president shall be completed before the expiry of term. और जो कार्यकाल का मैक्सिमम टाइम होता है उसके अंदर अंदर ही अगर बाय the way president का सीट खाली हो जाता है तो उस सीट को कार्यकाल के अंत से पहले ही भर लेना जरूरी है। आर्टिकल 69 कहता है every vice president shall make an oath of affirmation on entering upon his office before president और some person appointed in his, in that behalf of him. मतलब कि वह व्यक्ति जो उपराष्ट्रपति के लिए चयनित किया जा रहा है उसे कसम खाना पड़ेगा और एफर्मेशन मतलब पॉजिटिव बन के रहना पड़ेगा उस समय तक जब तक के लिए किसके सामने में, तो प्रेसिडेंट के सामने में या फिर उस व्यक्ति के सामने में जिसके सामने में वो शपथ ग्रहण कर रहा है। आर्टिकल 70 कहता है discharge of president function in other contingencies, मतलब वो किस, किस स्थिति में इनको डिस्चार्ज किया जा सकता है, मतलब इनको हटाया जा सकता है। आर्टिकल 71 डिनोट करता है मैटर्स रिलेटेड टू और concern with election of president और वाइस प्रेसिडेंट। वाइस प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होगा वो किस जगह, मतलब 71 के अंदर बताया। तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला आर्टिकल 63 मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है। 70 71 को आप एकदम याद रखना क्योंकि, और इसमें 70 को तो 100% याद रखना क्योंकि इनके डिस्चार्ज के बारे में यहाँ पर बताता है। और ये कार्यकाल हमेशा ये पूछता है कि उनका कार्यकाल कितने समय का होता है, किस आर्टिकल के अंतर्गत है, ऐसा पूछा जा सकता है छोटा मोटा परीक्षा में। और आर्टिकल, ये सब आर्टिकल नॉर्मल पढ़ने के लिए है, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आर्टिकल 63, 67, 70 और 71 दोनों को आप लोग देख लीजिएगा, ये सब भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई बनते हैं। नेक्स्ट है भारत के उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रश्न। भारत के वीपी से संबंधित कुछ तथ्य हैं जिन्हें उम्मीदवार के आगामी यूपीएससी परीक्षा के लिए स्पष्ट होना चाहिए। देखो आगे कुछ क्वेश्चंस आपको आएगा, जिस क्वेश्चन को आप समझ लीजिए। ये क्वेश्चंस थोड़े से लिए गए हैं जो सो डीडी बसु से लिए गए हैं, ये क्वेश्चंस ध्यान दीजिएगा। देखो इसमें क्वेश्चंस क्या क्या हैं, ये क्वेश्चंस को डायरेक्ट आप लोग देख लो, मैं समझा दूंगा total. Is vice president of India the chairman of Rajya Sabha? क्या जो हिंदुस्तान के जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, उपराष्ट्रपति जो होते हैं, वो राज्यसभा के चेयरमैन अध्यक्ष होते हैं? तो यस, हाँ वो होते हैं। <clears throat> उसके बाद है when can vice president act as president, मतलब वाइस प्रेसिडेंट किस समय में प्रेसिडेंट के जैसा काम कर सकते हैं। तो जब प्रेसिडेंट का ऑफिस खाली रहता है, किन किन परिस्थितियों में, अगर प्रेसिडेंट रेजिग्नेशन दे दे, मतलब अपने आप को रिजाइन करा लें, या फिर उनको रिमूव कर दिया जाए किन रूप में, इम्पीचमेंट के जरिए, या उनकी मौत हो जाए, या एब्सेंस ड्यू टू इलनेस, या फिर वो बीमार चल रहे हों, तो इस केस में प्रेसिडेंट के जगह पे वाइस प्रेसिडेंट काम कर सकते हैं। उसके बाद है can vice president act himself as the president simultaneously? नहीं, देखिए उसके जगह पे काम कर सकते हैं, वह व्यक्ति नहीं बन सकते हैं। ये बात बार बार इस चीज़ को मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक व्यक्ति अगर बाय the way बीमार पड़ गया, डेथ हो गई उनकी, हमारे किन की, प्रेसिडेंट की, तो उसके जगह पे वाइस प्रेसिडेंट जी के कार्यभार संभालेंगे। ऐसा नहीं कि जाके वो वाइस प्रेसिडेंट ही बन जाएंगे, ये चीज़ नहीं होता है। तो इसका डायरेक्ट आंसर है no. When the maximum period till vice president serve as president, भैया कितने दिन, कितने समय तक वो वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट के जगह पे कार्य कर सकते हैं? तो भैया वो कितने, छः महीना, छः महीना से ऊपर वो कार्य नहीं कर सकते हैं। छः महीने के अंदर इलेक्टोरल कॉलेज को क्या करना पड़ेगा, तो एक इलेक्शन कराना पड़ेगा और उनका चयन करना पड़ेगा। When the majority are major articles related to vice president in the constitution, कौन कौन से महत्वपूर्ण आर्टिकल्स हैं, तो आर्टिकल 63 से लेकर के 71 तक वाइस प्रेसिडेंट के बारे में बतलाता है। इन चीज़ों को आप और ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं तो डी डी बसु में पढ़िएगा, ज़्यादा क्लियरली बताया गया, लक्ष्मीकांत में इससे रिलेटेड अच्छे से नहीं बताया गया। Has any amendment made to in the constitution in related to office of vice president? जी हाँ, 11th constitutional amendment किया गया था, जो यह बताता है कि एक हिंदुस्तान में, सॉरी, एक हिंदुस्तान के, हिंदुस्तान में कम से कम एक वाइस प्रेसिडेंट होना चाहिए, जो कि क्या करेगा, दोनों हाउस में असेंबली में ज्वाइंट सिटिंग कर सकता है। वो दो, दोनों आ, मतलब जो हाउस होता है, अपर हाउस और लोअर हाउस, विधानसभा, विधान परिषद, उसमें वो जाकर के ज्वाइंट असेंबली में सीटिंग कर सकता है, मतलब वहाँ पे बैठ सकता है और अपने निर्णयों को दे सकता है। Can vice president be re elected? क्या उनका पुनर्निर्वाचन हो सकता है? मतलब एक कार्यकाल हो गया, क्या वो दोबारा आ सकते हैं? तो जी हाँ, वो आ सकते हैं, क्योंकि आपको एग्जाम्पल भी आया है, दो ठो हमारे ऐसे वाइस प्रेसिडेंट हुए हैं जो लगातार चयनित हुए भी हैं। What was the vice president salary? देखो ये वाला प्रेसिडेंट की सैलरी के बारे में बताया गया, तो 2017 के बाद से सैलरी चेंज हुई है। 2017 से पहले 1.5 लाख रुपीस दी जाती थी, लेकिन इसको बढ़ा करके अभी कितना कर दिया गया, तो 4 लाख रुपीस कर दिया गया है। उसके बाद है any vice president who has served for 2 terms, हाँ दो कार्यकाल तक कौन सा ऐसा वाइस प्रेसिडेंट सर्व किए हैं, तो सबसे पहले वाले राधाकृष्णन जो 1952 से लेकर के 1962 तक किए हैं, और दूसरा मोहम्मद हमीद अंसारी जो कि 2007 से लेकर के 2017, इन्होंने भी 10 साल के कार्यकाल में काम किया है और इन्होंने भी 10 साल के कार्यकाल में काम किया है। नेक्स्ट हम हमारे आते हैं भारत के उपराष्ट्रपति से संबंधित जो प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं वो कौन-कौन से हैं। तो भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो 1950 के पद की स्थापना के बाद 13 उपाध्यक्ष रह चुके हैं।
भारत के सबसे पहले उपराष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे, जो 13 मई उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रपति भवन में शपथ लिए थे। बाद में उन्हें राष्ट्रपति रूप में कार्य की, कार्य किया। 1969 में जाकिर हुसैन की जब मृत्यु हो गई तो बीवी गिरी राष्ट्रपति का पद ग्रहण किए और चुनाव लड़ने के लिए उपाध्यक्ष पद से इस पर इस्तीफा दे दिए और निर्वाचित हुए। तेरह अध्यक्षों में छह माह, सॉरी, तेरह अध्यक्षों में से छह बाद में राष्ट्रपति बने। कौन-कौन थे? कृष्णकांत अपने कार्यकाल के दौरान मरने वाले एकमात्र व्यक्ति रहे। देखो ये भी एक क्वेश्चन यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनेगा कि कौन से ऐसे हमारे वाइस प्रेसिडेंट थे जो कार्यकाल के दौरान ही मर गए थे, तो उनका नाम था कृष्णकांत। 11 अगस्त 2017 को वेंकैया नायडू ने भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। यहाँ पे कौन-कौन से क्वेश्चन बन रहे हैं? सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सर्वपल्ली राधाकृष्णन कब पदभार संभाले थे? तो 13 मई उन्नीस सौ बावन को संभाले थे, ठीक है। जाकिर हुसैन के बाद कौन बने थे? तो वीवी गिरी बने थे और उन्होंने अपना पद चुनाव लड़ने के लिए उपाध्यक्ष का पद भी छोड़ दिया था। और फिर कृष्णकांत अपने कार्यकाल के दौरान मरे थे और वेंकैया नायडू हिंदुस्तान के तेरहवें उपराष्ट्रपति हैं। भारत के एक दिन के मुख्यमंत्री कौन है? चलो जवाब दो तो आप लोग से बच्चों पूछता हूँ, भारत के एक दिन के मुख्यमंत्री कौन बने थे? जल्दी जवाब दीजिए। आप लोगों से उम्मीद करूंगा कि ये क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, तो बहुत बच्चा वाला क्वेश्चन है जी, रेलवे में आता है ये बार बार। बताओ, भारत के एक दिन के मुख्यमंत्री कौन थे?
सृष्टि गोस्वामी।
हम्म, इधर देखिएगा, जगदम्बिका पाल एक दिन के लिए 21 फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किए थे, ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। <clears throat> जब उत्तर प्रदेश के राज्यपाल रमेश भंडारी ने कल्याण सिंह सरकार को बर्खास्त कर दिया था, उसके बाद में अदालत के आदेश पर उनका बहाली करी गई थी। जगदम्बिका पाल इस प्रकार से किसी भी भारतीय राज्य के सबसे कम समय तक शासन करने वाले मुख्यमंत्री हैं। तो आप लोग बच्चों ये बात याद है, जो बच्ची ट्राई की थी वेरी वेरी गुड, आपने ट्राई किया। देखो कम से कम लोग ट्राई करते हैं तो ये भी बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है, कोई इशू नहीं है। जगदम्बिका पाल कौन थे? वो एक दिन के मुख्यमंत्री थे जो 21 फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे के लिए उत्तर प्रदेश में कार्यरत हुए थे। और उनका जो हुआ था कोई चुनाव के जरिए नहीं हुआ था, अदालत के आदेश के द्वारा। कौन सा? Supreme court. सुप्रीम कोर्ट ने उनको आदेश दिया था कि इनकी मतलब इनको बना दिया जाए।
नेक्स्ट है, क्या भारत का उपराष्ट्रपति संसद का सदस्य है? तो देख लीजिए इसके लिए कंडीशन क्या है। उपराष्ट्रपति होने के लिए एक व्यक्ति को लोकसभा के सदस्य के रूप में योग्य होना चाहिए। दूसरा है, उपराष्ट्रपति को राज्यसभा के सदस्य के रूप में चुनाव के लिए योग्य होना चाहिए। तो यहाँ योग्यता की बात है तो वो लोकसभा और राज्य परिषद के लिए भी योग्य हो सकता है जब वो उसका सदस्य रहेगा। तो उसके बाद है, भारत में राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन करता है? तो चलो इसका जवाब भी दो आप, ये भी बच्चा वाला क्वेश्चन है। राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन करता है? जल्दी बताइए जी, टाइम ज़्यादा नहीं दूंगा, दी बीस से तीस Second बोल दीजिए।
Supreme Court.
भारत के, भारत में राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन करता है? अरे भैया <laughs> गड़बड़ हो गया सजदा, आपने गड़बड़ कर दिया।
Supreme Court sir.
हम्म, सही में <laughs> ठीक है। देखिए देखिए राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचन मंडल के सदस्य द्वारा किया जाता है, जिसमें संसद के दोनों सदन के राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के अनुसार एकल संक्रमणीय वोट के माध्यम से होता है। मतलब जो राष्ट्रपति की नियुक्ति होगी वो एकल संक्रमणीय वोट, और वो भी कहाँ कहाँ का, तो देखिए दोनों सदन का ध्यान रखना है इस चीज में, सुप्रीम कोर्ट से मत कराइएगा। देखो अब जो भी चीज़ हम लोग पढ़े हैं, जितने भी चीज़ों को हमने अभी पढ़ा है, टोटल का टोटल जो हमारा कंटेंट है, अगर आपको वहाँ पे नहीं समझ में आया तो शॉर्टकट में आपको यहाँ पे इस मैप के जरिए मैं समझा दूंगा। ये देखा जाए तो इसे हम लोग माइंड मैप कहते हैं बच्चों। आपको अगर बाय the way कोई चीज़ नहीं समझ में आती है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हों पूरी मोटी मोटी बुक पढ़ जाते हैं लेकिन उनके दिमाग में कुछ नहीं जाता है, तो उसके लिए क्या किया गया है, जो ल्यूरेट्स होते हैं, जो ज्ञानी होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दिन तक पढ़े हुए रहते हैं, वो क्या करते हैं, माइंड मैप बनाते हैं। तो आप चाहें तो इंटरनेट से भी माइंड मैप डाउनलोड कर सकते हैं, और माइंड मैप की बुक भी आती है जो दिल्ली में आसानी से मिलती है, और ये कोचिंग वाले बनाते हैं। वैसे आपको इसका जेरोक्स वगैरह भी कहीं कहीं मिल जाएगा, मुझे भी ये वाला मिल गया, तो आप इसको मैं आसानी से समझाता हूँ। ये माइंड मैप का फोटो मैं व्हाट्सएप के ग्रुप में भी डाल दूंगा, आप इससे आसानी से समझ सकते हो। जितना भी चीज़ें उधर हम लोगों ने पढ़ी हैं अभी तक चालीस मिनट में, वो सारी की सारी यहीं पर कवर हो जाएगी, बस एक पेज में। देखिए जो हिंदुस्तान का जो वाइस प्रेसिडेंट होता है, यह क्या क्या होता है, हम लोग लेफ्ट साइड वाले को बाद में देखेंगे, पहले राइट साइड वाले को देखते हैं। वो एक्स ऑफिसियो चेयरमैन होता है, मतलब पदेन अध्यक्ष होता है, कहाँ का, काउंसिल ऑफ स्टेट का, ठीक है, स्टेट का पदेन अध्यक्ष होता है। एक्ट एज प्रेसिडेंट, वो प्रेसिडेंट के रूप में कब काम कर सकता है, तो जब vacancy in the office, vacancy हो जाए, मतलब खाली रिक्त स्थान हो जाए, किन कारणों से, अगर प्रेसिडेंट रिजिग्ने खुद को रेजिग्नेशन दे देते हैं, या उनको हटा दिया जाता है इम्पीचमेंट के द्वारा, या उनकी मौत हो जाती है, या अदरवाइज, अदरवाइज मतलब बीमार पड़ गए, छुट्टी पे चले गए, देश से बाहर घूमने चले गए, उस केस में।
अब वाइल एक्टिंग, जब वो कार्यरत रहते हैं तो उनके पास कौन-कौन सी शक्ति रहती है? जब वो कार्यरत, देखो सबसे पहली बात तो वो सामान्य रूप से कार्यरत होंगे नहीं, जब प्रेसिडेंट नहीं रहेंगे तो वाइस प्रेसिडेंट कार्यरत रहेंगे, तो उनके पास कौन-कौन सी शक्तियाँ आती है? तो उनका पावर होता है इम्यूनिटी, सारी इम्यूनिटीज़ उनको मिलती है, मतलब वो कोई भी क्राइम करेंगे उनके ऊपर फटाक से महाभियोग नहीं लग सकता है, उसके लिए उनको पूरा का पूरा जितने भी नियम कानून होते हैं सबसे जाना पड़ेगा। एमोलमेंट्स मतलब वो जो घर में रहेंगे उनको रेंट नहीं देना पड़ेगा, बिजली बिल नहीं देना पड़ेगा, घर का जो मेंटेनेंस होता है वर्कर स्टाफ्स उनके लिए पैसा नहीं देना पड़ेगा, अलाउंस जो भी भत्ता होता है वह उनको मिलेगा, और प्रिविलेज विशेषाधिकार जितना होता है वो मिलेगा। मतलब आपको बता देता हूँ जो प्रेसिडेंट होते हैं उनको एक बटालियन दी जाती है। आप देखे होंगे अभी हाल फिलहाल में हमारे जो प्रेसिडेंट साहब हैं कोविंद सर, कोविंद सर का जब समारोह में थे, जब वो रत्न अभी हाल फिलहाल में सेरेमनी चल रहा था, उसमें आप उनके बगल में देखिएगा छह व्यक्ति खड़े होते हैं जो झंडा लेके खड़े होते हैं, वो याद रखिएगा वो बटालियंस होते हैं आर्मी के, जो स्पेशल उनकी सुरक्षा के लिए होते हैं, ठीक है। अब उनका जो टर्म ऑफ ऑफिस, वो कितने दिन तक कार्यरत रहते हैं, तो उनका कार्यकाल पाँच साल का होता है। अब वो मे रिजाइन एड्रेस, अगर उनको अपने आप को रिजाइन देना होगा तो वो अपने रेजिग्नेशन किनको देंगे, तो प्रेसिडेंट साहब को देंगे। और अगर रिमूव किया जा रहा है तो वो कहाँ कहाँ से रिमूव होगा, सबसे पहले राज्यसभा से, और राज्यसभा में भी कौन, majority of all then members. Rajya Sabha में जो मेजर में जितने भी लोग होंगे मैक्सिमम लोग बोल दें हाँ हटा दो वाइस प्रेसिडेंट को, उनको हटा दिया जाएगा। लेकिन उसको एग्री करेगा, मानेगा कौन, लोकसभा के द्वारा। और ये चीज के लिए उनके पास अगर उनको हटाना है तो कम से कम चौदह दिन पहले का उनको नोटिस देना पड़ेगा। दूसरा क्या है, प्रेसिडेंट, प्रेजेंट वाइस प्रेसिडेंट, अभी के टाइम में कौन है हमारे वाइस प्रेसिडेंट, तो उनका नाम है एम वेंकैया नायडू, और ये तेरहवें व्यक्ति हैं और पंद्रहवें कार्यकाल में है, ध्यान रखना। अब आते हैं लेफ्ट साइड में, अगर उनको डिस्चार्ज करना है, डिस्चार्ज मतलब उनको हटाना है, तो वो किस किस केस में हट सकते हैं। सबसे पहला एब्सेंस, वो गायब हो गए, मतलब वो चले गए बाहर तब, बीमार हैं तब, या फिर कोई पर्सनल कॉज है तो भी उनका जगह पे कोई दूसरा व्यक्ति काम कर सकता है। इनका जो इलेक्शन होता है उसके चरण है अलग अलग। सबसे पहला है इलेक्ट्रल कॉलेज। इलेक्ट्रल कॉलेज में कौन कौन होंगे, members of both house, Lok Sabha Rajya Sabha के मेंबर होंगे, सॉरी स्टेट वाले के मेंबर होंगे, लोकसभा राज्यसभा के नहीं, सिर्फ स्टेट वाले के। उसके बाद ये प्रोपोजिशन इनका जो होगा, ये प्रोपोर्शनल यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, वो ट्वेंटी इज टू ट्वेंटी का प्रोपोजिशन, मतलब बीस लोग होंगे अनुमोदक और बीस लोग होंगे अनु अनुमोदक, ठीक है।
इनका जो विवाद होगा, कोई अगर इनका इलेक्शन हो रहा है तो उसमें विवाद होगा तो वो सेटल, वो ख़त्म किया जाएगा किन के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, और इनका जो आदेश होगा वो सर्व सर्वोपरि माना जाएगा। अब उनका टेन्योर कंप्लीट हो तो क्या होगा, बिफोर एक्सपायरी ऑफ टर्म। अगर बाय the way उनका कार्यकाल खत्म हो जाए तो क्या होगा, तो उनके कार्यकाल के खत्म होने में कौन कौन से कंडीशंस हो सकते हैं। अगर उनका कार्यकाल खत्म हो रहा है, मतलब वो उनको उनका सीट खाली हो रहा है, तो वो कौन कौन से अकॉर्डेंस से कारण होंगे। या तो वो मर जाएं तब, रेजिग्नेशन दे दे तब, उनको लोकसभा में विशेषा मत दे करके हटा दिया जाए तब, या फिर किसी अन्य कारण से वो हट जाए तभी वो उनका टेन्योर से, मतलब समय से पहले वो हट सकते हैं। उसके बाद क्या है, उनकी एलिजिबिलिटी, मतलब उनको, उनकी योग्यताएं क्या क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले राज्यसभा के मेंबर होने के साथ साथ उनको एक क्वालिफाइड मेंबर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद कम से कम उनकी उम्र कितनी होनी चाहिए, तो 35 साल की उम्र होनी चाहिए। और दूसरा सिटीजन ऑफ हिंदुस्तान, मतलब हिंदुस्तान का उन्हें नागरिक होना चाहिए। तो आशा करते हैं यहाँ तक जो भी चीज़ मैं आपको बताया हूँ वाइस प्रेसिडेंट का इस माइंड मैप के द्वारा, ये आपको समझ में आ गया होगा। अभी हमारे पास टोटल टाइम बचा हुआ है कितना, आठ उनचास, मतलब दस मिनट का टाइम है। आपको कोई कंटेंट नहीं बचा है। देखो हमारी क्लास द एंड हो गई है। तो अगर आपको बाय द वे कोई ऐसा प्रॉब्लम है, कोई ऐसा टर्म नहीं समझ में आया हो, तो आप हमसे पूछ सकते हैं। फियरलेस नीतीश कुछ पूछना चाह रहे हैं, हाँ पूछिए जी, पूछिए, I am ready to answer.
राज्य वेतन होता है चार लाख जो होता है वो तो उनका वेतन तो नहीं ना होता वो तो राज्यसभा पति के द्वारा उनको दिया जाता है ना।
एक मिनट, हम वॉल्यूम बढ़ा रहे हैं, रुकिए जी, थोड़ा सा हमको कम सुनाई दे रहा है, रुकना आप, डिस्कार्ड। एक मिनट, जब बोलूँगा तो आप बोलिएगा। हाँ बोलिए तो आप बोलिए तो।
उनका वेतन तो राज्यसभा पति के पद पे होते हैं तो उनका वेतन चार लाख दिया जाता है तो उधर उपराष्ट्रपति का तो वेतन ही नहीं होता है।
उपराष्ट्रपति का वेतन देखिए एक्चुअली क्या होता है कि वो स्टैंड बाई मोड वाले ऑफिसर होते हैं। स्टैंड बाई मोड कहने का अर्थ हुआ कि जब वह कार्यरत होंगे तभी उनको सैलरी मिलती है, ध्यान रखिएगा ये चीज़, समझ रहे हैं इस चीज़ को।
हाँ।
तो वो जो चार लाख रुपया है, देखिए बता रहा हूँ, वो जो फोर लाख रुपीज़ जो होगा, जो उनका सैलरी को एलोकेट किया गया है, वो सैलरी तब मिलेगा जब वो कार्यरत रहेंगे, बिना कार्यरत सैलरी नहीं मिलेगा।
उनका स-
अगर ऐसा होगा तो वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में चला जाएगा। वो होता है नहीं कि किसी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में नहीं, तो कोई प्रॉफिट ऑफ ऑफिस में अगर वो जैसे ही जाएंगे तो वो एलिजिबल नहीं रहेंगे, ध्यान रखिएगा। इसीलिए उनके सैलरी को निर्धारण तो किया गया है, लेकिन वो सैलरी तभी उनको दी जाती है जब वो कार्यरत रहते हैं। तो जी। और पूछिए।
और सर सर उनका सालाना पेंशन कितना आएगा?
देखिए उनका सालाना जो पेंशन है, देखिए देखिए ऑफिस ऑफ प्रॉफिट उनको कोई भी नहीं। देखिए अगर आप पेंशन के बारे में जब बात करते हैं तो पेंशन के बारे में कॉन्स्टिट्यूशनल कोई भी प्रोविंस में इस चीज़ के बारे में नहीं लिखा गया है, क्योंकि अगर बाय द वे एक चीज़ आपको बताते हैं, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट सबसे बड़ी चीज़ क्या होता है, अगर कोई व्यक्ति को पैसा गवर्नमेंट किसी भी रूप में दे रही है, चाहे वो पेंशन के रूप में हो, सब्सिडियरी के रूप में हो या फिर रेमुनरेशन के रूप में हो, ये तीन कंडीशंस होती है तो वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट हो जाता है। और जैसे ही वो उस पोस्ट में जाएंगे तब वो चुनाव के लायक ही नहीं रहेंगे, ये कंडीशन होती है। और सालाना जब बात कर रहे हैं आप उनके पेंशन की, तो इसके बारे में मुझे नहीं पता है, क्या आपको पता है कितना है? तो बताइए थोड़ा सा, क्योंकि मैंने नहीं पढ़ा है जी। बोलिए नीतीश। नहीं बोल सकते हैं, कोई इशू नहीं है, आप बात कर सकते हैं जी। I am free, मैं फ्री करता हूँ बच्चों को बात।
नहीं पता है सर।
नहीं पता है जी, अगर ऐसा कुछ होगा तो हम आपको बता देंगे, ठीक है। कुछ चीज़ें हमको भी बच्चे लोग से सीखने के लिए मिल जाता है, कोई इशू नहीं है। और हाँ एक चीज़ बता दे रहे हैं, टेस्ट मैंने डाल दिया है, आठ बजे से टेस्ट रेगुलेटेड है, आप जब चाहो अब टेस्ट दे सकते हो। पहले क्या कंडीशन थी कि टेस्ट दो दिन के लिए वैलिड रहती थी, उसके बाद वो क्लोज हो जाती थी। तो अब जो टेस्ट मैं नया डाला हूँ वो पेज वाला मोड में है, आप उस टेस्ट को अच्छे से बना सकते हैं और उस टेस्ट को देने के बाद आप चाहो तो उसको री अटेम्प्ट भी कर सकते हो, दोस्तों को भी शेयर कर सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं होगी, ठीक है। और नेक्स्ट डे जो हम लोग क्लास करने वाले हैं वो करेंट अफेयर्स का करेंगे, और उसके बाद मैं आपको बता दूंगा करेंट अफेयर्स के बाद हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। वैसे एक चीज़ आप लोगों से पूछ रहे थे, जो बिहार स्पेशल का है उसमें जितने डिस्ट्रिक्ट हैं उसके लिए हम कंटेंट शुरू करें या फिर बिहार का ज्योग्राफी को शुरू करें? आप लोग एक बार मेरे को बता दीजिए जी, क्या पढ़ना चाहते हैं आप लोग? बिहार ज्योग्राफी पढ़िएगा या फिर डिस्ट्रिक्ट के बारे में आपको बताएं, डिस्ट्रिक्ट की स्पेशलिटीज़ क्या है वो बताएं, क्योंकि दोनों का कंटेंट मेरे पास अवेलेबल है। आप लोग लिख के भी बता सकते हैं किन्हीं को अगर बताना हो। मेघा आप बता सकती हो, सजदा आप बता सकते हो, खुशबू, नीतीश, साजिया, संगम, आप लोग बता सकते हैं कि आप लोग बिहार में क्या पढ़ना चाहिए। बिहार का ज्योग्राफी पढ़िएगा या फिर बिहार का मतलब का स्पेशल कुछ जो चलता है, ठीक है। बिहार का ज्योग्राफी, सभी बच्चे लोग ज्योग्राफी ही कर रहे हैं और विश्वास कीजिए ज्योग्राफी का नोट्स बना हुआ है मेरे पास, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आप लोग बोल दिए ना ज्योग्राफी की ही नोट्स, कल तो नहीं परसों एक दिन का मेरे को टाइम चाहिए बिहार का ज्योग्राफी बनाने हैं, क्योंकि ज्योग्राफी बनाने के लिए सारे फोटोज़ को लगाना पड़ता है, उसको मैंने मेंटेन करना पड़ता है, तभी अच्छे से बना सकते हैं, क्योंकि ज्योग्राफी का मतलब फ़ोटो का बहुत ज़्यादा, डायग्राम का, मैप्स का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है, ठीक है। तो चलिए कोई इशू नहीं है, आज का क्लास हम लोग यहीं पे रोक देते हैं बच्चों। हम लोग नेक्स्ट डे फिर से मिलेंगे नए कंटेंट के साथ, जो हमारा करंट अफेयर्स का कंटेंट रहेगा। तब तक थोड़ा आप लोग रेस्ट कर लीजिए, और जो भी आज के क्लास का माइंड मैप है मैं दोनों अपने ग्रुप में डाल देता हूँ, आप देख लीजिए उसको, ठीक है। और कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ आप लोग पूछा कीजिए, जब भी पढ़ाते हैं तो आज एक नीतीश सिर्फ बात की है कितने दिन के बाद में, आप लोग भी क्वेश्चन लाओ प्लीज़, आप लोग से रिक्वेस्ट है, क्वेश्चन लाओगे तो पता चलेगा कि हाँ मैं लाइव क्लास में पढ़ा रहा हूँ, नहीं तो ये यूट्यूब वाली कंडीशन हो गई जिसमें टीचर से बात ही नहीं कोई करता है।
तो ठीक है बच्चों, थैंक यू आप लोगों का क्लास ज्वाइन करने के लिए, दोस्तों लोग को भी ज्वाइन कराइएगा। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।